आज आपको Desibihar पे SC/ST एक्ट के बारे में जानकारी मिलेगी, क्योंकि एक सर्वे आया है, उसमें पता चला है कि इस एक्ट का लोग गलत फ़ायदा उठा रहे हैं। यानी कि इसमें अगर केस अगर कोई किसी पे करता है तो इसमें पाया जाता है कि ज़्यादातर केस झूठा पाया गया। आइए इसी सब मामले में बात करते हैं। हमारे साथ बबलू जी हैं जो कि पटना हाई कोर्ट के अधिवक्ता हैं, उनसे पूछते हैं आखिर SC/ST एक्ट क्या है। सर,
बहुत बहुत धन्यवाद अंकुश जी। आप ये एक बहुत बड़ा सवाल है आज के सिनेरियो में, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि जो सबसे पहले जो आपका जो सवाल है कि SC/ST एक्ट क्या है, तो एससी का मतलब होता है शेड्यूल कास्ट, एसटी का मतलब होता है शेड्यूल ट्राइब। जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 366 के क्लॉज 25 24 में आप जाएंगे तो SC/ST एक्ट की व्याख्या की गई है। जो कि आर्टिकल आप 15-16 पढ़ेंगे फंडामेंटल राइट, तो उसमें भी बोला गया है कि आप किसी भी व्यक्ति को देश में, देश में पूरे देश में, हमारे देश के अंदर में किसी भी व्यक्ति को आप religion, race, sex, caste, name, place, इस सारे ग्राउंड पर आप किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं, ना ही गवर्नमेंट कर सकती है।
यानी कि आपको सीधी भाषा में बोले तो आप किसी को जातिगत सूचक से किसी को आप बता नहीं सकते हैं, यानी किसी को बोल नहीं सकते हैं, तो तो आप पे केस हो सकता है।
बिल्कुल, देखिए SC/ST एक्ट 1989 में बना था, atrocity prevention of atrocity act, जिसका बनाने का मुख्य इसके पीछे उद्देश्य तो जो था कि जो सदियों से जो एससी और एसटी एक्ट के जो लोग हैं वो चीज़ों से हमारे मेन लाइन से वंचित रहे हैं। अनपढ़ होना, गरीब होना, जब Scstact आप पढ़ेंगे तो उसमें बताया गया कि इग्नोरेंस, एक्सट्रीम पुअर, ह्यूमिलिएशन, आप उसको अपमानित करते हैं बाय वर्ड्स, वर्ड्स के थ्रू आप उसको गाली देते हैं, जाति सूचक शब्दों से आप उसको बोलते हैं, तो ये फॉल करेगा आपको SC/ST एक्ट 1989 में। और इसका जो सज़ा है वो कम से कम मिनिमम 5 मंथ से लेकर मैक्सिमम 5 ईयर तक इसका विथ फाइन के साथ इसका सज़ा का प्रावधान हमारे एक्ट में है।
जिस तरह यह एक्ट बहुत पुराना है, पर अभी के जनरेशन में लोग देखिए, ये आंकड़ा का हम कोट कर रहे हैं, एक आंकड़ा है, आंकड़ा बताता है कि अभी के जनरेशन में इसके इस एक्ट के तहत जो भी केस हुए ज़्यादातर केस फॉल्स हो रहे हैं। मान लीजिए किसी पे कोई फॉल्स केस कर दिया तो वह किस तरह से बच सकते हैं, हमारे दर्शकों को बताइए, जानना चाहते हैं। अगर इस एक्ट के तहत अगर लोग फंसते हैं वह किस तरह से उनका जवाब दे सकते हैं? क्या बचने का कोई प्रावधान है कि भाई या तो इसमें क्या देखा जाता है, केस होता है, पुलिस रातों रात उठा के लेके चल जाता है, तो वो लोग कैसे बचे?
नहीं, बिल्कुल, देखिए
मान लीजिए वो सोया हुआ है, उसको पता ही नहीं चला, केस हुआ, जाके उठा के लेके चल गया,
ना ना ये बहुत बड़ा अच्छा, अच्छा सवाल है। चूँकि जहाँ तक कि आप पुलिस की बात है कि पुलिस उठा कर लेके चले जाती है, तो नॉन बेलेबल ऑफेंसेस है, कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस है, बेल भी नहीं मिलता।
बेल भी नहीं मिलता है।
जनरली तौर पर आप इसका आप सेक्शन 14 जब आप पढ़ेंगे SC/ST एक्ट का, तो इसमें एक्सक्लूसिव और स्पेशल कोर्ट का व्यवस्था किया गया है कि वहाँ पे इसका ट्रायल चलेगा, वहाँ पे इसका मुकदमे की सुनवाई होगी। चूँकि बात है कि लोगों को कैसे बचना है, झूठे मुकदमा होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, चाहे कोई भी मुकदमा हो उसमें झूठे लोगों को फंसाया जाता है, उसको प्रताड़ित किया जाता है।
हम्म।
और SC/ST एक्ट में आप जैसे, जैसे अथी आपने बताया कि रिपोर्ट में कहा गया कि 85% से ज़्यादा जो केसेज है वो फॉल्स हो जाते हैं।
हम्म।
कुछ ही केसेस में लोगों को पनिशमेंट मिलती है या जो भी होता है उसमें होता है भाई ये कोर्ट का मामला है। तो चूँकि अगर किसी पे एफआईआर गलत एफआईआर दर्ज होता है तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप एक काउंटर एफआईआर आप कर सकते हैं। चूँकि जब SC/ST एक्ट में
सर डरने का तो जरूरत क्यों नहीं है सर, वो उसको उठा के जेल में लेके चल गया, अब वो जेल से लड़ाई लड़ेगा, कोई बाहर घूम रहा है, दोनों में तो अंतर हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल देखिए
हमारे दर्शकों को बताइए आखिर ऐसा क्यों होता है?
देखिए चूँकि नॉन बेलेबल ऑफेंसेस है तो पुलिस का ये पावर है कि four thirty nine C R P के तहत आपको उठा के बिना वारंट के आपको लेके चले जाएगी।
हाँ। हम्म।
तो जेल चले जाने से ऐसा थोड़े होता है कि आप न्याय से वंचित हो जाए, थोड़ी देर के लिए परेशानी होती है, लेकिन उसके बाद मैं कहता हूँ कि आप काउंटर एफ आई आर कीजिए।
हम्म। हम्म।
जो SC/ST एक्ट का जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होता है ना, वो डी, डी एस पी रैंक का होता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
डी एस पी हो गया, एस पी हो गया, डी एस हाँ हाई रैंक के ऑफिसर उसको अपनी कॉग्निजेंस मिलेंगे, उसको जांच करेंगे।
यानी हाई रैंक के ऑफिसर इस केस को देखते हैं।
तो आप डीएसपी के पास आवेदन दे के, चूँकि मामला SC/ST का एक्ट है, मामला थोड़ा सा नॉन बेलेबल है, तो आप एक रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि इसको फेयर तरीके से जांच कर, फेयर तरीके से जांच कर जो विक्टिम, विक्टिम है, जिनके साथ अन्याय हुआ है, वो उनके, अगर वो सही तरीके से जांच करेंगे तो उनके पक्ष में ये हो सकता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, मान लीजिए कि जिसने केस किया, अगर हम सही हो जाते हैं तो जिसने हम पे केस किया उस पर क्या कार्रवाई होगी?
इस चीज़ों से बचा जा सकता है। हम्म। हम्म। देखिए, एक लंबा प्रोसेस चलता है। जब आप किसी पे मुकदमा करते हैं तो एफआईआर होता है, एफआईआर दर्ज होता है तो उसमें आईओ नियुक्त होता है, आईओ जांच करता है। मान लीजिए आईओ गलत जांच कर दिया, गलत केसों को फंसा दिया, आप कोर्ट में गए हैं, चूँकि SC/ST के कोर्ट स्पेशल कोर्ट बना हुआ है, आप कोर्ट में गए हैं, कोर्ट में सारे एविडेंस विक्टिम जो मुकदमा करने वाले पिटिशनर उसके खिलाफ हैं और आप केस जीत जाते हैं, वो केस में SC/ST का एक्ट वाले जो लोग वो हार जाते हैं, तो आपके पास एक बेहतर ऑप्शन है जो 211 में आप जब आप जा भी जाइएगा सीआरपीसी में तो आप पढ़िएगा कि मैलिशियस प्रोजिक्यूशन, मैलिशियस प्रोजिक्यूशन जो एक वर्ड्स है वो 211 के सीआरपीसी में ये डिफाइन है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें कहता है कि अगर आप किसी को बुरी नीयत से, गलत इरादे से, रॉन्ग इंटेंशन से आप किसी को फंसाते हैं तो आप पर 211 के तहत मुकदमा दर्ज होगा और फिर आपको मुकदमे में घसीटा जाएगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
और इसमें जो सज़ा का जो प्रावधान है, मैक्सिमम सेवन ईयर तक सज़ा उसको मिल सकता है।
हाँ। यानी SC/ST एक्ट से ज्यादा।
कोई भी, बिल्कुल कोई भी मुकदमा में मैं बता रहा हूँ कि अगर किसी को फंसाया जाता है, अगर कोर्ट आपको उसमें बरी कर देती है, एक्विट कर देती है, या पुलिस आपको चार्ज अथी इन्वेस्टिगेशन में आपको क्लीन कर देती है, तब आप कोर्ट दो सौ ग्यारह के तहत आप कोर्ट में जाइए और जो पिटिशनर जो मुकदमा आप जो झूठा दर्ज किया है उसके खिलाफ अपना मुकदमा एग्जीक्यूट करवाइए, चलाइए, और उसमें सात बरस का सजा का प्रावधान है।
हाँ। हम्म।
जरूरत पड़ेगी तो आप डिफेमेशन भी कीजिए। 499 आईपीसी में आप पढ़ेंगे तो 499 में डिफेमेशन की बात कहिए तो डिफेमेशन कहता है कि आप किसी को भी मुकदमा में फंसा कर किसी के रेपुटेशन को आप नहीं कर सकते हैं, डैमेज नहीं कर सकते हैं, ये आपका अधिकार नहीं है।
हम्म।
चूँकि लोगों को मानहानि का केस भी कर सकते हैं आप।
तो इसमें मानहानि का केस।
मानहानि का जो केस आपका स्टैंडर्ड के हिसाब से लेगा, कोर्ट तय करती है कि आपका क्या रिपुटेशन समाज में है, आपका देश में क्या रिपुटेशन है, आपका परिवार में क्या रिपुटेशन है, उस हिसाब से कोर्ट ये वहाँ पे अमाउंट तय करती है।
चलिए ठीक। तो हमारे साथ बबलू जी थे, उन्होंने साफ तौर में एकदम सिंपल लहजा में बताया, अगर आप पे कोई केस करता है तो डरिए नहीं, आप पे उस पे काउंटर केस कीजिए। काउंटर केस करने के बाद अगर आप जीत जाते हैं तो SC/ST एक्ट के तहत ही और भी बहुत सारे धाराएं हैं, उसमें ज़्यादा उसको सज़ा का प्रावधान है कि उसको ज़्यादा केस होगा। अगर आप पे कोई इस तरह का केस होता है तो आप हमारे दिए गए नंबर पे वकील साहब से आप बात भी कर सकते हैं, आप हेल्प भी ले सकते हैं, फीस देने की ज़रूरत नहीं, आप मदद भी ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि हम सही हैं, हमारे ऊपर कोई केस किया है तो। अगर आप इस वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो लोगों तक शेयर करें। और एक सवाल है, अगर आप जानना चाहते हैं इस वीडियो के बाद किस धारा के तहत, किस आईपीसी की धारा के तहत हम वीडियो लाएं, उस पर भी आप कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। आगे का वीडियो किस धारा के तहत होना चाहिए, ज़रूर कमेंट में आप लोग बताइएगा। धन्यवाद।